दिल थाम कर बैठिये दोस्तों, मंत्री चे हमारे बीच आ चुके हैं, अब वो एक बाग फिर रावन को तीर मात कर हदसार की तरह पुराई पर जीत हासिल करेंगे तू मारेगा मुझे, तुम सब यहां मुझे मारने कटा हुए हो, अरा तुम्हारा खुद का कोई इमान धरम नहीं है, तुम मारोगे मुझे, और एक बात बता, पिछले साल तो कोई और आया था मारने मुझे, इस बार वो नहीं आया? तुम सब अंदर से एक जैसे के जैसे हो, ठीक बीड़े कटी हुई है मुझे मारने के लिए आज, मैं माता सीता को लेकर गया था, इसलिए मारने के लिए एक खटी हो है ना तुम सब आज, हाँ मैं मानता हूँ मेरी गल्ती, लेकिन माता सीता को किसी कारागरा मैं नहीं, सब लगाना तो दूर गलत नजर से देखा तक नहीं था मैंने माता सीता को और तुम्हारे यहां चोटी-चोटी बच्चियों को दरिंदे उठा कर लेकर चले जाते हैं उनके साथ रेप करते हैं उनको तो तुमने कभी ऐसे खटाओ कर जलाये नहीं वो दरिंदे क्यों खुले आम गूम रहे हैं आज भी मुझे ये बताओ आये मुझे जलाने अब चोटे तू बता मैं तो सभी वेद और ग्रंतों का ज्याता हूँ तूने कौन सी वेद ग्रंत या पुस्तक पढ़ी है मुझे ये बता पांचुई फेल मेरे समक्ष बोलेगा तू चुप चाप खड़ा तू देख मुझे ना किवल संगीत का शौक है बल्कि सभी रागों का सुरो का और वाद्देयंत्रों का ज्यान भी है तूझे क्या ज्यान है वाद्देयंत्रों के बारे में ये मार ने आया है मुझे अब तुम लोग सुनो मेरे जैसा मादेव का भक्त ना तो कोई हुआ है ना मेरे जैसा मादेव की भक्ति किसी न की है और तुम लोग तुम्हारा भी कोई जमीर नहीं है भगवान पलड़ते समयने लेते तुम काम हुआ तो ठीक तो चलो मादेव क पास हुए तो चलो महादेव के नहीं हुए तो चलो इस बार बाला जी के चलते हैं क्या हुआ गुसा आ रहा है मेरे उपपर तुम लोग मेरे बारे में क्या सोचते हो मुझे कुछ फार्ट ने पड़ता लेकिन एक बात कान खोल के सुन लो मैं चाहि कैसा भी हूँ लेकिन तुम्हा इस मंत्री जैसा कदापी नहीं हूँ मैं मेरे राजपाट मैं जनता प्रसंद रहती थी खुश रखता था मैं उन्हें इसकी तरह पठाकों की चोरी कभी नहीं की मैंने बोलू बता दू सभी को ये दुष्ट ये तुम्हारा मंत्री दुष्ट एक नंबर का ये काग्जों में लिखता है कि रावन दर्न के लिए पचास पेटी पठाकों के लगे और लगाता पाँच भी नहीं है ये सब इसके घर पे जा रहे हैं और तुम लोग क्या कहते हो बुराई पर अच्छाई की जीत कहां हुई कहां हुई बुराई पर अच्छाई की जीत जब तक तुम्हारे मन में चोरी गद्दारी लालच वासना द्वेश एहंकार जैसी भावनाय जीवित है बुराई कैसे मरेगी बुराई मरी नहीं सकती तुम लोग मुझे खत्म करने आयो ना अरह मेरा खत्मा तो मेरा एंकार कभी कर चुका अब अगर मारना है जलाना है तो अपने अंदर छुपे रावन को जला उसको मारो सच्चाई और अच्छाई को अपना लो बुराई अपने आप खत्म हो जाएगी और अगर तुम मुझे जलाने के उद्देशे से ही आये हो तो मैं तुम्हें बता दू कि सिर्फ छोटे बच्चे ही आज की तारिक में मुझे जला सकते हैं क्योंकि उनके अंदर चोरी, कद्दारी, लालच, घणा, वासना, द्वेश, एंकार जैसी भावनाएं नहीं हैं असल में वह हैं इश्वर का स्वरूप ए लड़के लगा दे आग फिर से जला दे अगले साल फिर आउंगा मैं जलने के लिए लेकिन अगले साल मैं देखूंगा कि आप लोगों ने अपने अंदर के रावन जलाये हैं या नहीं खुश है अभी आप सब एक बार फिर से आपका रावन जल रहा है